तो GREATER NOIDA में फिर से गरजा प्रशासन का बुलडोजर। आपको बता दें कि प्राधिकरण ने अवैध अतिक्रमण पर कार्रवाई की है। सोनपुरा गांव में चालीस करोड़ की जमीन मुक्त कराई गई है। भूमाफिया ने बीस हजार वर्ग मीटर पर कॉलोनी काटी थी। अवैध कॉलोनी पर प्राधिकरण का बुलडोजर चला है। प्राधिकरण की कार्रवाई से भूमाफिया में हड़कंप मचा हुआ है। लगातार भूमाफिया पर शिकंजा कस रहा है प्राधिकरण। तो ये बड़ी जानकारी, अवैध कॉलोनी पर प्राधिकरण का बुलडोजर चला है। तो प्राधिकरण की कार्रवाई से भू माफियाओं में हड़कंप मचा हुआ है। तो यूपी में सीएम योगी आदित्यनाथ का बुलडोजर लगातार जारी है। भू माफियाओं पर अब बुलडोजर चलता हुआ नजर आ रहा है। GREATER NOIDA में फिर से प्रशासन का बुलडोजर गरजा है। तो प्राधिकरण ने अवैध अतिक्रमण पर कार्रवाई की है। यूपी के GREATER NOIDA से ये तस्वीर हम आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा सकते हैं। आप देख सकते हैं कि अवैध कॉलोनियों पर यहाँ पर बुलडोजर चलता हुआ नजर आ रहा है। तो अवैध कॉलोनी पर प्राधिकरण का बुलडोजर चल रहा है। कार्रवाई से भू माफियाओं में हड़कंप मचता हुआ दिख रहा है। यूपी के GREATER NOIDA से ये खबर आपको बता रहे हैं। GREATER NOIDA में फिर से प्रशासन का बुलडोजर गरजा है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि अवैध कॉलोनियों पर प्रशासन का बुलडोजर चलता हुआ नजर आ रहा है। तो बीस हजार वर्ग मीटर पर यह कॉलोनी काटी गई थी। और इसी खबर पर अधिक जानकारी के लिए संवाददाता वसीम सैफी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। वसीम, देखिए प्राधिकरण ने अवैध अतिक्रमण पर यह कार्रवाई की है, अभी क्या जानकारी मिल पा रही है? बताया जा रहा है कि सोनपुरा गांव में चालीस करोड़ की जमीन मुक्त कराई गई है।
जी आयुषी जी, मैं आपको बता दूं जिस तरीके से GREATER NOIDA प्राधिकरण की ये जो है कल इनकी कार्रवाई की है, जिसमें गांव सुनपुरा में चालीस करोड़ की जो जमीन को जो भूमाफिया हैं उनसे इसको मुक्त कराया है। उसके चलते जो सुनपुरा गांव में जिस तरीके से अवैध कॉलोनियों को काटा जा रहा था, लगभग जो है बीस हजार वर्ग आ, मीटर की जो जमीन है उस पर इन पर अवैध इन्होंने अतिक्रमण किया गया था, जिसके चलते इन्होंने जो है कॉलोनी काटी गई थी। लेकिन उसके चलते पहले भी GREATER NOIDA प्राधिकरण ने इनको नोटिस जारी किया था कि आप इस तरीके से जो है गलत कॉलोनियां ना काटो और जो है लोगों को अपने झांसे में ना फंसाओ। लेकिन जिस तरीके से इन्होंने भी उन्होंने नहीं सुना, इसके चलते अब जो है डी एम और एस डी एम तमाम जो अधिकारी हैं उन्होंने मिलकर जो है इस पर जो है अवैध अतिक्रमण करके उनको बुलडोजर चलाया है और उन पर जो है इन्होंने इनको नो, नोटिस जारी किया है, इनको कानूनी सख्त कार्रवाई की चेतावनी भी इनको दी गई है।
जी वसीम, देखिए सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा था कि बुलडोजर तो चलेगा, अवैध खनन माफियाओं पर अब बुलडोजर चलता हुआ ये नजर आ रहा है। तो अभी क्या और अपडेट मिल पा रही है कि इससे लगातार हड़कंप मचा हुआ नजर आ रहा है?
जी, GREATER NOIDA के अधिकारियों से मेरी बात हुई है लगातार, उनका साफ तौर पर कहना है कि हमने जो है जो जमीन थी उसको मुक्त करा लिया है, लेकिन जिसके पश्चात हमने उनको लगातार उनको चेतावनी भी दी है, उनको नोटिस भी जारी किया है कि आगे से इस तरीके की कोई भी अवैध आपरूप कॉलोनियां जो है नहीं काटेंगे।
जी, तो लगातार प्रशासन का बुलडोजर चलता हुआ नजर आ रहा है। अब जाहिर सी बात है कि जो और भी इस तरीके से काम हो रहा है उनमें भी अब डर फैलता हुआ नजर आएगा भूमाफियाओं में। तो चलिए चलिए शुक्रिया तमाम जानकारी साझा करने के लिए।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, इस तरीके से।